यह एक जूटा प्रफगंडा बीजेपी, आरेसस यह कर रही है पुरेदेश में जैसा हिंदू धरम में प्रापटीस दान दी जाती है वैसा है मुसलिम धरम में दान दी गई प्रापटी है यह आर्टिकल 26 का वोईलेशन है आर्टिकल 26 में लिखा गया कि कोई भी रिलिजेश डिनॉमिनेशन अपने मजभ पे भी चल सकता और अपने जो इम्मूवबल बोवल प्रापटीस पे उसको एड्मिनिस्टर कर सकता तुरुपती के प्रसाद में घी में एनिमल फैट आया तो एतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्थानों में आप कैसे नौन मिस्विन को बनाएंगे यह जूटा प्रापगंडा बीजेपी आरेसेस यह कर रही है पुरे देश में कि वक्त प्रापटी जो है वो एक प्रापटी है बीजेपी उसको ऐसा बता रही है कि यह गौर्मेंट प्रापटी है तो यह एक प्रापटी है नंबर वन दूसरा एक जूटा प्रापगंडा बीजेपी आरेसेस और उनके अलाइस के तरफ से किया जा रहा है कि वखबोट के पास डेश में नौ लाक चालीस अजार एकर जमीन है ये एक अफवा पहला ही जा रही है नौ लाक चालीस अजार है कितने बत्तीस स्टेट वखबोट में अगर आप टेविलनाडू आंधरा तिलेंगाना और ओडिसा के तेरा हिंदू एंडोमेंट बोट की प्रापबोट की प्रापबोट की ले लिए तो यहीं पर दस लाक एकर जमीन हो जाती है तो यह जूटा प्रवगंडा के जारा है के आर्मी रेलवेस के बाद वखबोट भई आप टेविलनाडू आंधरा, तेलेंगाना और ओडिसा में सिर्फ तेरा प्रापबटी इसको कैग ने देखा इन चारों को आप मिला लीजिए दस लाक एकर हो जाती है पांचवी बात यह है कि यह जैसा हिंदू धरम में प्रापबटी दान दी जाती है वैसा है मुस्लिम धरम में यह दान दी गई प्रापटी है अब उसमें गॉर्मेंट कंटेफेरेंस क्यों हो रहा है यह आर्टिकल ट्विंटी सिक्स का वाइलेशन है आर्टिकल ट्विंटी सिक्स में लिखा गया कि कोई भी रिलिजिस डिनॉमिनेशन अपने मजब पे भी चल सकता और अपने जो इम्मुवबल मुवल प्रापटीस में उसको एड्मिनिस्टर कर सकता तो यह जो नरेंदर मोडी की सरकार है वो वक्फ प्रापटीस को बचाने के लिए वक्फ प्रापटीस को डेवलप करने के लिए वक्फ प्रापटीस में एफिशेंसी लाने के लिए यह बिल नहीं लाई है यह बिल इसलिए लाया गया है ताके हमेशा के लिए वक्फ बोर्ट को खतम कर दिया जाए इसकी मिसाल आपके साम में दे रहा हूँ नाइंटी नाइंटी फाइट में वक्फ बाई यूजर है याने कोई चीज़ के इस्तेमाल करने की वज़े से वो प्रापटी वक्फ हो जाती है इसान नमाज हो रही एक जगा पर यतीम खाना है खबरस्तान है अब बीजे पी इस बिल में वक्फ बाई यूजर हो खतम कर रही है वैसे अगर आप हिंदू धरम में देखेंगे कई इंडोमेंट बोर्ट में देखेंगे वहाँ पर बाई यूसेज वो प्लेस रिलियस हो जाती है लाउ में है हिंदू धरम के इंडोमेंट में अब आप मेरे को बताईए एक एक्जामपल दे रहा हो उत्तर परदेश में एक लाग एक्कीस हजार रिजिस्टर्ड वख प्रापटीस है सुनी वख बोर्ड में उसमें से एक लाग बारह हजार तो वख बायूजर है जब वख बायूजर खतम हो जाएगा तो कौन सा लाउपले होगा उसके अपर एक यह हो गया यह इनका यह वख बोर्ड बचाने का मतलब ने खीसने का मतलब है दुसरा उसमें क्या है कि कोई पांच साल जो मुसल्मान रहेगा उसमें लिखावा है प्रैक्टिसिंग मुसल्मान रहेगा वो ही वफ करेगा अब practicing Muslim ka मतलब क्या है क्या वो पांच लगत की नमास पड़ने वाला होगा क्या वो डाड़ी होगी सर पे टॉपी होगी क्या वो रातों में जाके मस्जिद में अबादत करे गा क्या वो खुरान का हाफ़ उगा क्या उसकी वाइफ मुस्लिम होगी या नौन मुस्लिम होगी ये तुम कोनों ते टे करने वाले पांच साल प्राक्टिसिंग मुस्लिम है ना ये देख लो आप अच्छा कोई ऐसा लौ हिंदू धरम में नहीं है कोई भी कभी भी दान दे सकता है आप ये क्यों लेकर आए बताओ आप कोनों ते मैं प्राक्टिसिंग हूँ नहीं हूँ मैं मुसल्मान हूँ मेरे घर में जाक के देखें के नरदन बोडी या पिर पांच साल के बाद मोडी बोलेंगे आओ बटा तो मुसल्मान सटिफिकर लेकर जाओ हाँ तीसरा आप उसमें देख लो तीसरा क्या है उसमें कि ये बोला जा रहा है कि कोई भी वक्ट प्रापटी जो गॉर्मेंट के खबजे में है उसका फैसला कलेक्टर करेगा अब आप मेरे को बताईए कलेक्टर खुद गॉर्मेंट का होता है एक्जेकुटिव का क्या कलेक्टर अपने मामल में जजज बन सकता क्या ये तो प्रिंस्पल्स आफ नैच्छल जस्स के खिलाफ है भी आप में मेरा जगड़ा होगा तो आप जजज कैसा बनेंगे तो कलेक्टर को अख्तियार दे रहे है कि कलेक्टर तेह करेगा अच्छा फिर सर्वे कमिशनर होता है जो सर्वे करता है प्रापर्टिस को ये बोल दिए कि सर्वे कमिशनर ने करेगा कलेक्टर करेगा सर्वे कमिशनर एक अलग होता है डिपार्टमेंट उसको खतम कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं वह आप उसको फिर आप ये कर रहे हैं कि स्टेट वफ सेंटल वफ काउंसल में वहाँ पर सिर्फ एक नौन मुसलिम मेंबर होता है मिनिस् स्टेट वर्खबोर्ट में पूरे मुसलिम मेंबर्स होते हैं, उसको आप क्या कर रहे हैं? आप उसमें से कम आठ या NON मुसलिम को अपईंट करना चारें, स्टेट वर्खबोर्ट में ऐलेक्शन होता है, मतवली कैटेगरी का, MLA, MP काटेगरी का और बार कांसल का आप नॉमिनेट करेंगे अच्छा नॉमिनेट क्यों करना चाहरे है अगर आप वर्फबोट का एक देखेंगे तो वर्फबोट में आपकी प्रापरटी वर्फ है मैं उसको डिरेक माइन्ट में पांच साल के लिए ले सकता हूँ जब मैं अपने लोगों को नॉमिनेट कर दूँगा उसमे तो मैं डिरेक माइन्ट मेंट ले लूँगा इनकी नहीत खराब है उसमे फिर आप ये कह रहे हैं कोई हिंदू वर्फ नहीं कर सकता है आप क्यों नहीं कर सकता हिंदू वर्फ कर सकता है वो मतवल्ली भी बन सकता है मगर आप हिंदू वर्फ नहीं कर सकता हूँ तो मिन्टरी यंगרिजी में दो मिंबर रहेंगे मिनिमम पिर ये जूटा प्रोगंडा बीजेपी की कि हम महीलाओं को बना रहे हैं वो पढ़ते नहीं है अलेडी महिला का प्रोविजन है क्या प्रोविजन है अब ये बोरे के दो बनाएंगे अभी जो प्रोविजन है एट लीस्ट टू याने दो से बढ़ सकते आप दो कर दिये खाली उसको वफ का एक ट्रैबूनल है अब ट्रैबूनल में फाइनल होता है अपील नहीं कर सकते भाई ट्रैबूनल के जज्ज्मेंट के बाद हाई कोट में रिव्यू पेटिशन डाला जाता है अपील करने से तो लाको के कोट में है और रिव्यू पेटिशन में हाई कोट पूरा रिकॉर्ड मगा सकता है तो ये वफ के फेवर में न कराए अभी खानूं क्या है कि अगर कोई वफ की ज़दाद को चोरी से बेशता है उसको दो साल का रिग्रस एंपरेजर्मेंट नौन बेलेबल अभी मोडी जी के दिमाग में ख्याल आया क्या ख्याल आया कि तू वख बोड़ की ज़दाद को बेश दे मोडी है तो मुमकिन है क्या मुम्किन है कि तेरे को दो साल नहीं सिंपल इमपरिजनमेंट तेरे को बेलेबल हो जाएगा तो वफ के मफाद में क्या हो रहा है ट्राइबूनल है वफ का ट्राइबूनल उसमें एक डिस्टिक जज्ज सीजे अपॉइट करते हाई कौट के एक इस्लामिक नॉलेज का जानकार और एक एमिनेंट परसन अब आप क्या करते है रिटाइड डिस्ट्रिक जज्ज रिटाइड गॉर्मेंट एंपलॉई कैसे होगा फिर अगर आपकी कोई वफ की प्रापर्टी है मैं जाके कंप्लेंट करता हूँ कि यह वफ नहीं है तो कलेक्टर विल और अइनक्वाइरी अच्छा पेंडिंग इनक्वाइरी और प्रापर्टी विल नाट भी वफ की आक में बोल रहे है बिल में बोल रहे हैंड दिर नो टाइम लिमिट फॉर एट इनक्वाइरी इसका क्या मतलब यानि आपके प्रापर्टी को मैं कम्प्लेंट कर दिया कि यह वफ नहीं है तो कलेक्टर साब दस साल ले लेंगे तब भी वफ नहीं देगा वो अपने कंट्रोल में आजाएगा तो अल इन अल अगर आप देखेंगे इस बिल में वफ प्रापर्टी के एफिशेंसी के लिए नहीं बनाया गया है यह वफ प्रापर्टी को खतम करने के लिए बनाया गया है अब हिंदू मेंबर्स को या नॉन मुस्लिम मेंबर्स को अपाइंट कर रहे है भई आप उत्तर परदेश में जाईए उत्तर परदेश में जो काशी बोर्ड है वहाँ पर तो क्लियर लिखावा है कि he has to be हिंदू अगर हो हिंदू धरम छोड़ेगा तो मेंबर्शिप चले जाएगी फिर आप देख लिजिए जाकर आप ये जो आपका टेमिलनाडू का एक्ट है चेलेंगाना का इंडोमेंट एक्ट है आंधरा का है उडिसा का है इसमें सब लिखा गया कि only हिंदू will become the member अच्छा हिंदू की परिभाषा क्या है सम्विधान में हिंदू सीख बोध और जेन मगर इन मंदिरों में सिर्फ हिंदू बनेगा मेंबर अब मिसाल के तोर पर मूमबई में ट्रस्ट में है आपका कौन सा मंदिर सिद्धी विनायक है गुजरात में सोमनाद की मंदिर वो भी ट्रस्ट में आता वहाँ पर आप किसको बनाते हैं मंबर आप आप एक बात समझे तिरुपती के प्रसाद में घी में एनिमल फैट आया तो इतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्तानों में आप कैसे नौन मिस्टिम को बनाएंगे प्रसाद में आप बोल रहें के एनिमल फैट आ गया तो घलत है बोर हम भी मानते है नहीं आना चाहिए उनकी आस्ता है मगर यहाँ पर हमारे धरम में यह तो वकबोड तो है मुस्लिम धरम का इस्ता है तो इसलिए यह जो बिल मोडी लाए है उनकी सरकार लाई है वो वक प् होनेगा तो कलेक्टर साब के पास जाएंगे कोई कलेक्टर बोलेगा नहीं नहीं यह दरगा नहीं है यह तो कुछ और है यह इंक्वारी ओर्डर कर देगा यह कैसे होगा बताई आप अच्छा एक में ठेरिए इसमें एसाई के प्रोटेक्टेड मॉनुमेंट्स भी है एसा का सेक्शन सिक्स्टीन वन पड़ी आप वो यह बोलता है कि रिलीजियस कैरेक्टर अफ एनी प्रोटेक्टेड मॉनुमेंट्स भी कैन नेवर भी चेंज़ तो यह इसलिए हम कह रहे हैं कि यह वख बिल जो नरेंदर मोडी लाए है वो वख की प्रापर्टीज को बचाने के ले नहीं अच्छा जो वख बोड को मतवली सेवन परसंट डेते थी अपने इंकम का इसको आप पांच फीसद कर दिये यह कौन सा वफ के मफाद में काम कर रहे बता हूब आप तो इसलिए यह सब एक मुसल्मानों से उनकी मस्जिदों को चीनना चाते हैं दरगाओं को चीन ना चाते हैं इसलिए इस बिलकुल आए हैं लोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग झाल